नमस्कार साथियों, एक बार फिर मैं Deepankar Samaddar, चार्टर्ड अकाउंटेंट, आपका दोस्त और बिजनेस ग्रोथ एसोसिएट। Consultancy और हाई Consultancy, ये दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है सबसे पहले जानते हैं। Consultancy मतलब हाँ मुझे कुछ जानना है और कुछ जान समझ के शायद मेरा अभी कुछ काम बन जाए, और ये एकदम डेस्परेट नहीं है और इसमें हाई वैल्यू है कि नहीं पता नहीं, लेकिन हाई वैल्यू Consultancy क्या होता है आज हम लोग ये जानने वाले हैं। क्योंकि अगर आपको ये पता चल जाए कि भाई मेरा पेन पॉइंट क्या है और पेन पॉइंट में कितना दर्द है और वो दर्द कितना वैल्यू क्या है, और अगर Consultancy मिल जाती है तो वो ज़्यादा वैल्यू का दर्द अगर पूरा कर सकता है तो फिर वो Consultancy अगर हम लोग लेते हैं तो फिर वो हाई वैल्यू Consultancy के अंदर आता है। लेकिन कैसे आता है, क्या-क्या पॉइंट्स हैं, आज हम लोग जानने वाले हैं। एक और चीज़ है, किस तरीके से हम लोगों को ये प्लान करना चाहिए, ये एग्जाम्पल भी आज आप लोगों को बताने वाला हूं। सबसे पहली बात यह कि हमको Consultancy की जरूरत पड़ती कब है। तो Consultancy की जरूरत तब पड़ती है जब हम लोगों को कंफ्यूजन हो किसी चीज का, और वो कंफ्यूजन के कारण हम लोग निर्णय लेने के लिए आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। हो सकता है स्टाफ रखना चाहिए कि नहीं रखना, ये कंफ्यूजन हो। हो सकता है कि सेल्समैन रखना चाहिए कि नहीं रखना चाहिए, ये कंफ्यूजन हो। हो सकता है कि Training करवाना चाहिए कि नहीं करवाना, ये कंफ्यूजन हो। हो सकता है कि नया एचआर मैनेजर हमको रखना चाहिए कि नहीं रखना, ये कंफ्यूजन हो। हो सकता है कि हम लोग को बिजनेस बढ़ाने की अपॉर्चुनिटी मिल रही है, लेकिन बिजनेस बढ़ाना भी है कि नहीं बढ़ाना, इसका कंफ्यूजन है। क्योंकि जो प्रेजेंट वाला हमारा सिनारियो है, अभी जो एम्प्लॉयज हैं, अभी जो लॉयल्टी है वो बहुत कम है, और उसके कारण हमको ऐसा लगता है कि अगर मैं नया काम लेकर आ जाऊं तो हो सकता है कि मैं पूरा करके न दे, दे पाऊं। और ये कंफ्यूजन है कि क्या मैं काम बढ़ाना चाहूं या नहीं बढ़ाना चाहूं, ये मुझे डिसाइड करना पड़ेगा। मैं कल की बात बता रहा हूं, एक आर्किटेक्ट से मेरी मुलाकात हुई, उन्होंने बोला दीपंकर भाई मैं पिछले 10 साल से ये सोच रहा हूं कि DSA का बिजनेस करूं, और DSA के बिजनेस से मुझे ये पता है कि हर व्यक्ति जिसको लोन चाहिए उसको मैं लोन प्रोवाइड कराने अगर लग गया तो वो लोग जो कि कुछ बड़ा प्रोजेक्ट करना चाहते हैं वो लोन के लिए हमारे पास आएंगे। कोई जमीन खरीदेगा तो लोन के लिए हमारे पास आएंगे, कोई घर के लिए जमीन खरीदे, चाहे प्रोजेक्ट के लिए जमीन खरीदे, या किसी और तरीके से रिनोवेशन का काम हमारे पास आ सकता है, या किसी और तरीके से सामने वाले को रिनोवेशन कराना है, लोन हम प्रोवाइड करने वाले हैं। इस तरीके से जो एच एन आई है, मतलब हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल है, उनके साथ में हमारा कनेक्शन हो सकता है। और ये मेरा कंफ्यूजन है कि मैं ये जो चालू नहीं कर पा रहा हूं इसको मैं क्या करूं, चालू करूं कि नहीं करूं, क्योंकि इससे फायदा तो बहुत ज्यादा है। तो मेरा ये कहना है कि कितना बड़ा फायदा है। बोले सर भयंकर फायदा है, क्योंकि आज के दिन में मेरे 20 से 30 प्रोजेक्ट कंटिन्यूअसली चलते रहते हैं। मैं चाहता हूं कि 100 से 200 प्रोजेक्ट चलना चाहिए एक साथ, बट हो नहीं पा रहा है। रीजन मैं कुछ सिलेक्टिव हूं, रीजन मेरा एक नेचर है, रीजन मैं और भी ये पांच कंफ्यूजन से घिरा हुआ हूं। अब आप ये बताइए कि जो व्यक्ति 10 साल से एक बहुत बड़ा सोच लेकर बैठा, उसको पता है कि यहां जाने से भयंकर बड़ा फायदा होने वाला है, वो अगर ये कंफ्यूजन लेकर बैठा है तो क्या ये कंफ्यूजन बहुत हाई वैल्यू का है? यस और नो? हंड्रेड परसेंट बहुत हाई वैल्यू का है। उसने मुझे ये भी बताया बातों बातों में कि सर मैं दो बड़े बड़े लोगों से आपका रेफरेंस मुझे मिला है, उन्होंने उन्हें कहा है कि आप ज़बरदस्त काम करते हो और लोगों के सपनों को पूरा करने का प्रयास करते हो। तो मैंने उनको बोला कि आपके कंफ्यूजन्स आपकी जान ले रहे हैं, आपका डिससेटिस्फेक्शन है, आपके पास प्रॉपर्टी आ जा रही है, आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हो। तो कंफ्यूजन्स को दूर करने के लिए सबसे पहली बात Consultancy होती है। अब ये Consultancy हाई कंफ्यूजन वैल्यू है तो हाई Consultancy वैल्यू रहेगा। अगर मैं इतना बड़ा कंफ्यूजन दूर करूंगा तो कंफ्यूजन को दूर करने पर जो रिवार्ड की पॉसिबिलिटी रहेगी बहुत बड़ी रहेगी, इसीलिए ये Consultancy हाई वैल्यू Consultancy है। क्या ये क्लियर है? यस और नो? दूसरा, हमको Consultancy तब चाहिए रहता है जब हम लोग एकदम रेडी है डिसीजन लेने के लिए, एक्शन लेने के लिए एकदम रेडी है, किसी का कंफ्यूजन दूर हो गया, लेकिन उस समय वो सामने वाला सोचता है कि क्या मुझे कोई सेकेंड राय मिल सकता है, कोई और ओपिनियन दे सकता है, किसी और से एक्सपर्ट से मैं जानकारी ले सकता हूं कि अगर हाँ तो फिर मुझे ये वाला काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, केवल इतना ही बता दे। फॉर एग्जांपल, काफी सारे स्टेट से लोग हमको फोन करते हैं कि सर मैं NBFC लेना है कि नहीं लेना है, MICROFINANCE लेना है कि नहीं लेना है, वो उसके लिए मैं कंफ्यूजन है मुझे, मैं एक्शन लेने के लिए रेडी हूं, पैसा रेडी है और मेरे पास में दो तीन कंपनी रेडी है, इसमें कौन सा लेना है मुझे ये चीज क्लियर नहीं हो पा रहा है, आप खाली बोल दो ये कंपनी लेना है कि नहीं लेना है। इसका मतलब वो डिसीजन के लिए रेडी है, एक्शन लेने के लिए रेडी है, उसको एक Consultancy चाहिए और ये हाई वैल्यू Consultancy है, इसीलिए क्योंकि इसके कारण, क्योंकि कंपनी अगर वो टेक ओवर करने वाला है, NBFC टेक ओवर करने वाला है, MICROFINANCE टेक ओवर करने वाला है, तो उसके बाद सौ करोड़ हजार करोड़ का धंधा करने का भी उसका प्लान है। वो धंधा नहीं होगा जब तक ये डिसीजन सही नहीं बैठेगा। और अगर एक्सपर्ट से ये सलाह लेने पहुंचा तो हाई वैल्यू Consultancy इसको माना जाता है और ये डिसीजन लेने में हेल्प करता है, राइट। तीसरा, हम लोग Consultancy कब लेते हैं? सबसे पहली बात ये कि कोई फ्यूचर का प्रॉब्लम जो हम लोगों को आज से दिख रहा है उसके बारे में डिसाइड कर सक रहे हैं कि नहीं कर सक रहे हैं। फॉर एग्जांपल, अगर मैं बोलूं कि कोई एक बिजनेस है, कोई एक Consultancy मॉडल है जो कितने साल चलेगा उसको कंफ्यूजन है, उसको लगता है कि आने वाले तीस साल के अंदर में या आने वाले दस साल के अंदर में, आने वाले पांच साल के अंदर में टेक्नोलॉजी हमारा ये जो कंसेप्ट है इसको टेक ओवर कर लेगा, उस समय मैं क्या करने वाला हूं, मेरा डिग्री किस काम आने वाला है, मेरा यूजफुलनेस क्या होगा। तो आज के दिन अगर उसको कंफ्यूजन है कि फ्यूचर क्या होने वाला है, तो फ्यूचर के लिए आज क्या तैयारी करना है ये जानकारी होना भी तो हाई वैल्यू कंफ्यूजन है। यस और नो? हाई वैल्यू Consultancy की जरूरत है, यस और नो? अगर हाँ तो हाई वैल्यू Consultancy है ये। और अगर कोई प्रॉब्लम आ गई है, अब उस प्रॉब्लम को सॉल्यूशन करने के लिए मुझे समझ में नहीं आ रहा, सबसे पहली बात वो प्रॉब्लम है कि नहीं, वो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करना चाहिए कि नहीं, सॉल्यूशन करना चाहिए तो ए और बी और सी ऑप्शन सही है कि नहीं। अब ये कंफ्यूजन अगर है तो वो प्रॉब्लम तो खड़ा रहेगा जब तक आप डिसाइड नहीं करने वाले हो। तो Consultancy यहां पर भी हाई वैल्यू Consultancy है। और एक चीज है, Consultancy केवल प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए नहीं है, केवल फ्यूचर के लिए नहीं है, Profit कमाने के लिए भी है। Profit कमाने के तरीके हो सकते हैं एक दो तीन ऑप्शन हो, या फिर ऑप्शन बिल्कुल ना हो, बोले सर मुझे Profit कमाना है, मेरे पास ये पैसा है, मेरे पास में धंधे का सोच ये है, लेकिन आप बता दो कि क्या करना चाहिए, मुझे बस क्या चाहिए, Profit चाहिए। तो Profit का Consultancy भी हाई वैल्यू Consultancy है। Is it clear, yes और नो? और एक पॉइंट है कि Consultancy की जरूरत तब पड़ती है जब हम लोग किसी फील्ड में किसी व्यक्ति को एक्सपर्ट मानते हैं, वैसे व्यक्ति से हम लोग एक फाइनल सजेशन जरूर लेना चाहते हैं और वो लेने के बाद में हम लोग अपनी बात को पूरा बताते हैं कि हम लोग क्यों ये वाला काम कर रहे हैं और उसमें कहीं कोई भी दिक्कत अगर है तो क्या वो सॉल्वेबल है। इतना जानकारी लेना कॉन्फिडेंस को हाई करने के बराबर है किसी भी ट्रस्ट वाले मैटर को लेकर। अगर कॉन्फिडेंस हाई हो गया तो उस डिसीजन में, उस काम में सामने वाला बहुत आगे निकल जाएगा। इसका मतलब बहुत आगे निकल जाना हाई वैल्यू है और बहुत आगे निकलने के लिए ट्रस्टेड व्यक्ति से Consultancy लेना भी हाई वैल्यू Consultancy माना जाता है। तो हाई वैल्यू Consultancy कब लेना है ये मैंने आप लोगों को बताया और हाई वैल्यू Consultancy देने का एग्जांपल मैं आपको बताता हूं। मैंने आपको बताया कि हाई वैल्यू Consultancy कब कब लेना चाहिए, तो लेकिन हाई वैल्यू को क्या हम लोग माप सकते हैं, क्या उसको मेजर कर सकते हैं, मेजरेबल है यस और नो? हंड्रेड परसेंट मेजरेबल है। अगर वो हाई वैल्यू Consultancy आप नहीं लेते हो तो आपका प्रॉब्लम कितना बड़ा होगा, उसका कितना रुपए में कॉस्ट होने वाला है, अमाउंट उसका कैलकुलेट कर लो, या फिर अगर वो Consultancy लेते हैं तो हमको फायदा कितना होने वाला है, या फिर वो Consultancy लेते हैं तो अपने कितने खर्चे बचने वाले हैं, उस Consultancy को लेने के कारण हम लोगों का ग्रोथ की पॉसिबिलिटी क्या होती है, वही उस Consultancy का वैल्यू है। तो वैल्यू कैलकुलेशन इजी हो जाता है जब हम लोग प्रॉब्लम या फिर उससे होने वाले फायदे का वैल्यू अमाउंट कैलकुलेट कर लेते हैं, राइट। अब फॉर एग्जांपल लेते हैं कि हमारे चैनल से जो कनेक्ट होते हैं, हमारी टीम से जो कनेक्ट होते हैं, वो फोन कर लेते हैं। उनको पता है कि कमेंट्स करना फ्री है लेकिन बात करने में पैसे लगने वाले। क्यों? क्योंकि एक्सपर्ट हैं भाई, पचासों डिग्री लेकर दीपंकर सर बैठे हुए हैं, ये सारे हमारी टीम मेंबर बताते हैं, लेकिन लोगों को समझ में नहीं आता कि कब पूछना है कब नहीं पूछना है। सबसे पहली बात ये, जैसे मैंने बताया कि अगर आपको लगता है कि प्रॉब्लम उतना प्रेसिंग नहीं है तो आपको डायरेक्टली कनेक्ट होने की जरूरत नहीं, आपका भी समय बच जाता है और सामने वाले किसी भी कंसल्टेंट का, सपोज मैं हूं तो मेरा समय बच जाने वाला है, क्योंकि फ्री कंटेंट देने के लिए तो हर दिन बैठे हैं, हर दिन आप लोगों को देने का प्रयास करता रहूंगा जब तक जिंदा हूं और जब तक मैं कर सकता हूं, जब तक मेरे सांसों में सांस है और जबान से शब्द निकल सकते हैं, ये मैं जरूर करने वाला हूं। लेकिन आपके फायदे अगर हैं, आपको लगता है कि ये चीज अभी मुझे करना है, ये चीज अभी मुझे किसी भी तरीके से इसमें आगे बढ़ना है, तभी आप किसी भी कंसल्टेंट से कनेक्ट हो जाइए, चाहे मुझसे कनेक्ट हो जाइए। अगर लगता है नहीं इसको देखा जा सकता है, मैं दस जगह घूम लेता हूं, मैं बहुत खाली आदमी हूं, मैं किसी भी समय कहीं भी जाके पता कर लेते हैं, आराम से सोच लेते हैं, इसके बारे में डिसाइड करने के लिए पचास ऑप्शन ले लेते हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि दस जगह घूमने से अच्छा है दस जगह ट्रस्ट फाइंड आउट करो कि कौन कौन ट्रस्टेड लोग हैं और किन्होंने दूसरे लोगों को ज्यादा से ज्यादा मदद की है। उसके बाद में आप टेस्टिमोनियल्स चेक कर सकते हो, उसके बाद में आप सामने वाले से कनेक्ट हो सकते हो। लेकिन कनेक्ट तब होना जब सच में आपके पास में कोई प्रेसिंग प्रॉब्लम है, एक्चुअल कोई प्रॉब्लम है जिसको Consultancy लेने के बाद में सॉल्व होने की संभावना है। अब हम लोग देखते हैं कि हमारी टीम किस तरीके से मदद करती है। कोई भी अगर हमारी टीम को कॉल करता है तो हमारी टीम क्या करती है, जो सीरियस कैंडिडेट्स है उसकी स्क्रीनिंग कर लेती है। जो ऐसे ही फालतू में फोन कर लेते हैं कि सर मैं फोन लगा लिया, मुझे बता दो, अच्छा पैसा भी लगने वाले क्या, आपको पैसा नहीं कमाना है, आपको फोन नहीं करना है, आपको खाली कमेंट करना है। ऐसी हमारी टीम प्रेम से एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड बता देती है, बहुत मुस्कुराते हुए बता देती है और देखती है कि जो सीरियस कैंडिडेट है, जिसको सच में बात करना है, काम करना है, तभी उनसे आगे बताया जाता है कि भाई अब एग्जैक्टली क्वेरीज जो आपके हैं अगर आप नोट करके रखते हो तो दीपंकर सर के साथ में अपॉइंटमेंट हम लोग फिक्स कर सकते हैं, हमारे टीम के साथ अपॉइंटमेंट फिक्स कर सकते हैं ताकि आपकी मदद हो सके। अगर कोई बोलता है नहीं सर मुझे Registration की रिक्वायरमेंट है या जो जो मुझे काम कराना है, मुझे सिर्फ काम कराना है, तो वो काम से रिलेटेड सारा डॉक्यूमेंटेशन और रिक्वायरमेंट उनको प्रोवाइड कर दिया जाता है। हमारी इंचार्ज हर चीज़ का फीस, मोड ऑफ पेमेंट, कब कब क्या होने वाला है, किस समय बात होने वाली, किस समय काम होने वाला है, कितने समय में काम होने वाला है, ये सारी चीज़ को क्लियरली बताया जाता है। अच्छा, मैं ये सब क्यों मॉडल बता रहा हूँ अपने ही बारे में ही, ताकि क्योंकि आप ही तो मुझसे बात कर रहे हो, आपको पता रहना चाहिए कि हमारा टीम कैसे काम करता है, किस तरीके से हम लोग हाई वैल्यू Consultancy प्रोवाइड करते हैं, राइट। और जैसे कोई जनरल क्वेश्चन पूछता है तो हम उससे ही कहते हैं कि भैया फ्री क्वेरीज के लिए कोई भी दिक्कत नहीं है, आप कमेंट्स में डालो। तो वो ये पूछते हैं सर कब हो जाएगा? फ्री है भाई, जब हम फ्री रहेंगे तब फ्री क्वेरीज का आंसर देने वाले हैं। वैसे भी हम लोग कोशिश करते हैं कि कोई भी ढंग की क्वेरी हो तो उसके बारे में video की प्लानिंग कर लेते हैं, वो एक दिन में आए, दो दिन में आए, दस दिन में आए, सौ दिन में आए, लेकिन उसके पीछे एक ही सोच रहती है कि इससे ज्यादा से ज्यादा लोगों का मदद होना ही चाहिए। अब किस तरीके से कनेक्ट होते हैं हमारी टीम के साथ में, एक तो फोन क्वेरीज के लिए आप कनेक्ट हो सकते हो, डिटेल्ड Consultancy के लिए आप कनेक्ट हो सकते हो, जैसे जूम मीटिंग किसी को करना हो कि नहीं, मैं जिस सर के साथ में जूम मीटिंग करना है, कोई फिजिकल Consultancy appointment लेना चाहता है, डायरेक्टली मुझसे मिलना चाहता है, चाहे मेरी कहीं प्रोग्राम हो, चाहे वो मेरे होम प्लेस में आते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है होम टाउन में आने से। फिजिकल Training प्रोग्राम्स अगर कोई अपनी कंपनी में कराना चाहता है तो वो भी हमसे करा सकता है। ऑनलाइन Training प्रोग्राम्स में वो हमारे साथ में कनेक्ट हो सकता है। इसके अलावा हमसे अगर वो कोई बुक्स लेना चाहता है वो ले सकता है। इसके अलावा अगर वो सामने वाला पैसे कमाना चाहता है, किसी तरीके से कनेक्ट होना चाहता है, एज ए कनेक्टर हमारे साथ जुड़ना चाहता है, तो भी हम लोग उनका स्वागत करते हैं। अगर उनके अंदर में कोई पोटेंशियल है, किसी तरीके से वो उनके पास में रिसोर्सेस हैं और वो हमारे साथ में कनेक्ट होकर अपने रिसोर्सेस को बेनिफिट देना चाहता है, most welcome. High value consultancy वाला काम करिए, ज्यादा पैसा कमाइए और दूसरों को भी कंसिडर करिए कि अगर कोई सही काम कर रहा है तो उसके साथ में कैसे जुड़ सकते हैं, इसके बारे में सोच सकते हैं। आप जानते हैं मेरा मिशन है हमेशा आप लोगों की मदद करना और समय पर सारी जानकारी देना, तो बने रहिएगा मेरे साथ। video को शेयर जरूर करिएगा, कमेंट थोड़े कम आ रहे हैं करिएगा, सब्सक्राइब करने में देरी मत करिएगा। आपका दिन जबरदस्त और शुभ हो।